और इस बीच रायबरेली से बड़ी खबर मिल रही है। रायबरेली से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, जहां जिला अस्पताल के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। कमरा नंबर आठ में डॉक्टर नदारद रहते हैं, फार्मासिस्ट के भरोसे कमरा नंबर आठ चल रहा है। आखिर जिम्मेदारों ने चुप्पी क्यों साध रखी है, यह बड़ा सवाल है। तो रायबरेली से बड़ी खबर आपको बता दें, जहां कक्ष क्रमांक आठ में बताया जा रहा है डॉक्टर्स नदारद रहते हैं, उनकी जगह फार्मासिस्ट से काम लिया जाता है। फार्मासिस्ट के भरोसे कमरा नंबर आठ संचालित है। आखिर इस पर जिम्मेदार क्यों कुछ नहीं बोल रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। तो रायबरेली से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां जिला अस्पताल के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको रायबरेली से बता दें, जहां जिला अस्पताल के कमरा नंबर आठ में डॉक्टर्स नदारद रहते हैं, डॉक्टर नहीं रहते हैं अपनी ड्यूटी पर, इनकी जगह पर फार्मासिस्ट से काम लिया जाता है और जिम्मेदार इस पर मौन है, कुछ भी कहने को तैयार नहीं है। फार्मासिस्ट के भरोसे कमरा नंबर आठ संचालित है। जिला अस्पताल की खबर आपको बता रहे हैं। आखिर जिम्मेदारों ने चुप्पी क्यों साध रखी है, ये बड़ा सवाल अपने आप में बना हुआ है। रायबरेली से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां जिला अस्पताल के हालात बद से बदतर हैं, डॉक्टरों की बदइंतजामी है। यहां पर बताया जा रहा है कि जिला अस्पताल का जो कक्ष क्रमांक आठ है, जो कमरा नंबर आठ है, वहां डॉक्टर्स नहीं रहते हैं, डॉक्टर नदारद रहते हैं और उनकी जगह पर फार्मासिस्ट से काम लिया जाता है। और डॉक्टर्स के नहीं रहने का कारण क्या है, यह भी अब तक स्पष्ट नहीं है कि क्या डॉक्टर छुट्टी पर चल रहे हैं, किसी और वजह से अपनी ड्यूटी पर नहीं आ रहे हैं, और क्यों आखिर उनकी जगह पर फार्मासिस्ट से हर रोज काम लिया जा रहा है। हमारे सहयोगी रायबरेली से नरेंद्र त्रिपाठी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नरेंद्र, बताएं कि जिला अस्पताल में हालात क्यों हैं, आखिर क्यों कक्ष क्रमांक आठ में डॉक्टर्स ड्यूटी पर नहीं रहते हैं, क्या कोई कारण प्रबंधन की तरफ से बताया जा सका है इस पर? नरेंद्र, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं?
अक्सर सुर्खियों में जरूर देखा जाता है।
जी जी, आपकी बात रखें।
और कहीं जिस तरह से ये दवाइयां लिखी जा रही हैं, बाहर सिटी स्कैन का लिखा जा रहा है, बल्कि करोड़ों का बजट आता है जिला अस्पताल में, जो वहाँ के सी एम एस होते हैं और सी एम ओ होते हैं, अगर उनसे पूरे मामले को लेकर बात भी की जाती है तो कहीं ना कहीं वो कैमरे में कुछ नहीं बोलते, लेकिन हिला हवाली करते, जांच का जरूर हवाला देते हैं कि जांच की जाएगी, कार्रवाई। लेकिन जो मरीज आते हैं बाहर से, जिनके लिए निःशुल्क दवाई उपलब्ध कराई जाती है, वो दवा यहाँ नहीं बल्कि बाहर से साठ गांठ कर मेडिकल वालों से वो दवाइयां बाहर की लिखी जाती है और अच्छे दामों पर दवाइयां लिखने के बाद आखिरी में जो उसका परसेंटेज होता है वो आपस में लोग बांट लेते हैं। कहीं ना कहीं देखा गया कि जो रायबरेली के डॉक्टर हैं, रूम नंबर आठ में बताए जा रहे हैं, वो कहीं नदारद भी मिलते हैं और मौके में जब वहां पे उनसे बात की जाती है, अन्य जो वहां फार्मासिस्ट होते हैं वो डॉक्टर के चेयर में बैठ के मरीजों को देखते हैं। तो अब देखा जा रहा है कि डॉक्टर न रहते हैं और फार्मासिस्ट वहां बैठ के वहां की मरीजों का इलाज कर रहे हैं। अगर इससे कोई बड़ी लापरवाही होती है तो डॉक्टर सीधे चुप्पी साध लेता है कि आज हम छुट्टी पे थे। जब सीमा से बात की जाती है, सीमा साहब सब कहते हैं कि अभी जानकारी आपको अलग से पता चली है, अब इसमें कार्रवाई की, लेकिन कार्रवाई बिल्कुल नहीं, कार्रवाई का झुंझुना थमा दिया जाता है।
चलिए, फिलहाल देखना होगा कि क्या इस मामले में कार्रवाई होती है या फिर स्थिति जस की तस बनी रहती है। नरेंद्र, बहुत शुक्रिया आपका हमसे इस खबर पर जुड़ने के लिए।